देश में एक बार फिर गेहूँ की पैदावार में कमी आने की आशंका व्यक्त की जा रही है। कयास लगाए जा रहे हैं कि भारत में वर्ष 2024 से 25 में गेहूँ के उत्पादन में कमी आ सकती है। इसके कारण गेहूँ की घरेलू कीमतें ऊँची बनी रहेंगी। इतना ही नहीं, सरकार पर मौजूदा निर्यात प्रतिबंध को बढ़ाने का दबाव भी बढ़ेगा। गेहूँ का उत्पादन बढ़ाने को लेकर तमाम तरह के उपाय किए जा रहे हैं, पर आंशिक रूप से अल नीनो का प्रभाव गेहूँ की खेती के लिए विलेन साबित होता दिख रहा है। उत्पादन कम होने के पीछे यह वजह बताई जा रही है कि मिट्टी में इस बार नमी की कमी है, क्योंकि अल नीनो के प्रभाव से इस बार मानसून में सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई है। मिट्टी में कम नमी और बारिश की कमी के कारण किसान चने और ज्वार जैसी कम पानी की फसलों की खेती की तरफ रुख करने के लिए मजबूर हो रहे हैं। गौरतलब है कि भारत गेहूँ उत्पादन में दुनिया में तीसरे नंबर पर आता है, पर यह पहले से कम आपूर्ति की से जूझ रहा है। ग्रो इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले दो वर्षों के दौरान गेहूँ के निर्यात में बड़ा उछाल आया है। इसके कारण देश में गेहूँ का स्टॉक पिछले पंद्रह वर्षों में सबसे निचले स्तर पर है। राज्य के गेहूँ उत्पादक क्षेत्रों के लिए जारी ग्रो के climate risk navigator for agriculture के अनुसार देश के सबसे बड़े गेहूँ उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश में मिट्टी की नमी कम हुई है, जो 2010 के बाद से सबसे निचले स्तर पर है। ग्रो डिस्प्ले में यह भी दिखाया गया है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान सहित अन्य गेहूँ उत्पादक राज्यों को भी जून से सितंबर मानसून के दौरान अनियमित वर्षा का सामना करना पड़ा। इसका सीधा असर गेहूँ के उत्पादन पर पड़ने का आशंका जताई जा रही है। इस बीच चिंता की बात यह है कि वर्तमान में एक और अलनीनो भारत में मजबूत हो रहा है, जो गेहूँ की फसल के लिए एक और खराब मौसम ला सकता है। यह ज्यादा घातक इसलिए है क्योंकि यह मार्च तक रहेगा जब गेहूँ की फसल का विकास होता है। भारत में गेहूँ की फसल अक्टूबर और नवंबर में बोई जाती है और मार्च में काटी जाती है। इससे पहले जब अल नीनो का प्रभाव भारत में पड़ा था, उस वक्त तापमान में बढ़ोतरी हुई थी। इसके कारण वर्ष 2015 से 16 और 2016 से 17 में गेहूँ की पैदावार प्रभावित हुई थी। इसके कारण गेहूँ की कीमतों को नियंत्रित करने के लिए सरकार को कई कदम उठाने पड़े थे। बता दें कि गेहूँ की पैदावार अगर देश में कम होती है तो इसके कारण भारत की घरेलू खाद्य मूल्य महँगाई बढ़ सकती है, जो 2021 से बढ़ रही है। भारत ने कीमतों पर लगाम लगाने के प्रयास में पिछले साल गेहूँ, गेहूँ के आटे और चीनी के निर्यात को प्रतिबंधित कर दिया था। इसके अलावा जुलाई में इसने गैर बासमती सफेद चावल के निर्यात पर भी प्रतिबंध लगा दिया। हालाँकि सरकार की तरफ से किए गए इन प्रयासों ने देश में खाद्य पदार्थों की बढ़ती कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए बहुत काम किया है। इस बीच घरेलू गेहूँ की सप्लाई भी कम हुई है। भारत सरकार ने हाल ही में किसानों को दोनों फसलें बोने के लिए प्रोत्साहित करने के प्रयास में 2024 से 25 फसल वर्ष के लिए गेहूँ और दाल के लिए अपना न्यूनतम समर्थन मूल्य सात फीसदी से अधिक बढ़ा दिया है। Bureau report, Market Times TV.